नमस्कार, मैं वर्णिका आपका स्वागत करती हूँ कर्मा आयुर्वेदा के YouTube channel पे, जहाँ आप किडनी से जुड़ी सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ईजिली पा सकते हैं। आज हम आपको बताएंगे कि proteinuria कैसे खतरनाक है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि proteinuria कोई बीमारी नहीं, एक समस्या है। यह किडनी के सही तरीके से काम ना करने की वजह से होती है, जो किडनी खराब होने का लक्षण माना जाता है। किडनी खराब होने पर पेशाब से जुड़ी कई समस्या होती है, ये उन समस्याओं में से एक है। इसमें मरीज़ के यूरिन में से protein निकलने लगता है। वैसे हमारे शरीर के लिए protein बहुत ज़रूरी होता है, जिससे हड्डियों को मजबूती और उनका विकास करने में मदद मिलती है। इसके सिवा protein मसल्स को बनाने में भी मदद करता है। मगर जब किडनी ख़राब होने लगती है तो वो अपना काम सही तरीके से नहीं करती, जिसकी वजह से आपको यूरिन में protein नज़र आ सकता है। किडनी ख़राब होने पर सबसे पहले आपको ये लक्षण के तौर पर अपने यूरिन में protein नज़र आ सकता है। लेकिन ये समस्या आपको किडनी की बीमारी के सिवा diabetes, cancer, lupus, rheumatoid, arthritis और सिकल सेल डिजीज़ में भी दिखाई दे सकती है। इस समस्या का सही समय पर जांच नहीं करवाने से आपकी जान भी जा सकती है। proteinuria की समस्या की वजह से जान जाने का खतरा तो बना ही रहता है, क्योंकि अगर आपकी ये समस्या सही समय पर ठीक नहीं हो पाती तो किडनी की समस्या होने का खतरा भी उतना ही ज़्यादा बढ़ जाता है। किडनी फेल होने से आपकी जान भी जा सकती है। तो इस समस्या को पहचानने के लिए आप अपने शरीर में कुछ लक्षणों पर ध्यान दे सकते हैं, जैसे कि फर्स्ट, आपको अपने शरीर में हाथ, पैर, चेहरे पर सूजन दिखाई दे सकती है। सेकंड, आपको झागदार यूरिन आ सकता है। थर्ड, आप अपने यूरिन के रंग में बदलाव देख सकते हैं। फोर्थ, आपको कई बार देर रात को बार-बार यूरिन आने की समस्या शुरू हो सकती है। फिफ्थ, आपको सांस लेने में तकलीफ हो सकती है। सिक्स्थ, आपको सीने में दर्द और दबाव महसूस हो सकता है। लास्ट, अगर आपको diabetes की समस्या है तो आपको इस वजह से ज़्यादा या कम यूरिन आने की समस्या भी हो सकती है। अब जानते हैं कि proteinuria की समस्या का आखिर कारण क्या है। फर्स्ट, आपके ब्लड प्रेशर की समस्या की वजह से खून में सोडियम की मात्रा बढ़ने लग जाती है। लगातार हाई ब्लड प्रेशर की समस्या रहने की वजह से आपकी किडनी के काम पर दबाव बढ़ने लग जाता है, जिससे किडनी धीरे-धीरे अपना काम करना बंद कर देती है। ऐसा होने पर आपके शरीर में protein का संतुलन बिगड़ने लग जाता है, जिससे यूरिन में protein आने लग जाता है। सेकंड, diabetes. अगर आपको काफ़ी लंबे समय से diabetes की समस्या है तो इसका बुरा असर आपकी किडनी पर पड़ सकता है और इस वजह से आपको proteinuria की समस्या हो सकती है। diabetes होने पर खून में शुगर की मात्रा बढ़ने लग जाती है, जिससे किडनी को खून साफ करने में दिक्कत होती है। जब खून में शुगर की मात्रा ज़्यादा होने लग जाती है तो किडनी के फिल्टर सही से काम नहीं कर पाते और वो ख़राब होने लग जाते हैं। फिल्टर के ख़राब होने पर ब्लड फ्लो के साथ protein को शरीर में भेजने में दिक्कत होने लगती है और यही वजह है कि proteinuria की समस्या शुरू होने लग जाती है।
थर्ड, जब आप protein का सेवन ज़रूरत से ज़्यादा करने लगते हैं तब शरीर में एक्स्ट्रा protein जमा होने लग जाता है, जो आपकी किडनी के काम को बढ़ा देता है। इस वजह से किडनी के काम पर दबाव ज़्यादा होने लग जाता है और किडनी एक्स्ट्रा protein का इस्तेमाल नहीं कर पाती, ना ही उसे सही से फ़िल्टर कर पाती है और ये protein फिर यूरिन के ज़रिए बाहर निकलने लग जाता है। ये समस्या जिम जाने वाले लोगों में दिखाई दे सकती है क्योंकि वो सप्लीमेंट का सेवन करते हैं। उन सप्लीमेंट में protein और क्रिएटिन मौजूद होता है। ये दोनों ही किडनी को नुकसान पहुंचा सकते हैं। आप अपनी डाइट में रेड मीट, सोया का सेवन कम करके proteinuria की समस्या को बढ़ने से रोक सकते हैं। फोर्थ, जब किडनी के फिल्टर्स ख़राब हो जाते हैं या किसी और वजह से किडनी सही से काम नहीं कर पाती, तब किडनी को खून के साथ protein को शरीर में फ्लो करवाने में दिक्कत आने लग जाती है। इस वजह से protein urine के ज़रिए शरीर से बाहर आने लगता है, जिसे protein लॉस और proteinuria कहते हैं। यूरिन में protein आना nephrotic syndrome की समस्या का भी लक्षण हो सकता है। लास्ट, किडनी की बीमारी की फैमिली हिस्ट्री होने पर यह समस्या आपको हो सकती है। जिन लोगों के परिवार में कभी किसी को किडनी से जुड़ी कोई समस्या रही हो तो उनको भी proteinuria की समस्या होने का खतरा रहता है। इसलिए आप अच्छी डाइट लें, साथ ही साल में एक बार अपनी जांच करवाएं। अगर किसी को proteinuria की समस्या है तो वो अपनी डाइट में कुछ चीज़ों का ध्यान रख सकते हैं, जैसे कि वो protein की मात्रा को सीमित कर दें और एनिमल protein के साथ-साथ फल और सब्जियों से मिलने वाले protein का भी ध्यान रखें। आप proteinuria की समस्या में डाइटिशियन से सलाह लें या उनके बताए हुए डाइट चार्ट को ही फॉलो कीजिए, जिससे आपकी समस्या में सुधार आएगा। तो आज हमने आपको proteinuria से जुड़ी कुछ ज़रूरी जानकारियाँ दी। अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो आप नीचे दिए हुए कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं या फिर आप कर्मा आयुर्वेदा किडनी केंद्र में भी संपर्क कर सकते हैं। संपर्क करने के लिए हमारी डिटेल्स डिस्क्रिप्शन के अंदर दी गई है या फिर हमारे फ़ोन नंबर भी स्क्रीन के ऊपर मेंशन है, जिसके ऊपर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाइए सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि हमारी नई वीडियो आते ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप ऐसे ही कर्मा आयुर्वेदा के साथ बने रहें।
हमारा पता है G twenty N D M one, plot number B two three four, opposite N I M S, Netaji Subhash Place, Pitampura, New Delhi one one zero zero three four. हमारे फोन नंबर्स हैं zero nine eight seven one seven one two zero five zero, zero double one four two six four four two seven four. हमारी ईमेल आईडी है doctor at Karma Ayurveda dot com. अधिक जानकारी के लिए आप हमारी website W W W dot Karma Ayurveda dot com पर लॉग ऑन भी कर सकते हैं।